Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो, सबसे पहले हमारे पास है नाइट ऑफ कप्स। कार्ड्स मैं इंटुइटिवली निकालूंगी इस रीडिंग में। पेज ऑफ वॉन्ड्स, ओके, ये भी आ रहा है टू ऑफ सोर्ड्स, फिर है चैरियट। नाइट ऑफ कप्स को क्लैरिफाई करेंगे ace of wands, wow. Page of wands को क्लैरिफाई करेंगे eight of cups. So I feel कि अगर आप लोगों के दरमियान डिस्टेंस था, आपके पर्सन कनेक्ट नहीं कर रहे थे, आपके साथ डिटैच्ड थे, अब वो वापस आ रहे हैं, अपने इस मोड में से वापस आ रहे हैं। अगर काफ़ी दिनों से आपको लग रहा था आपके पार्टनर लॉस्ट हैं, कनेक्ट नहीं कर रहे हैं, वो इस, उस फेज़ में से निकल रहे हैं। टेन ऑफ कप्स और फिर है हमारे पास seven of swords. Seven seven किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। बॉटम ऑफ द डेक पर है empress, such a lovely energy. तो आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स क्या हैं? सो फाइनली अगर आपके पर्सन, आप यूं कह लें कि जैसा मैं पहले कह रही थी कि डिटैच थे आपसे, काफ़ी दिनों से लॉस्ट थे, आपको समझ नहीं आ रहा था, आपको गोस्ट कर रहे थे, आपको वक्त नहीं दे रहे थे और आप सोच रहे थे कि ये कितने दिनों से इस तरह से इनका बिहेवियर है, फॉर वट एवर रीज़न, अब स्पार्क वापस आ रहा है उनकी लाइफ में, उनकी एनर्जी में। मुझे लग रहा है कि एक मर्तबा फिर से वो बड़ा अच्छा फील कर रहे हैं, वो कन्फ्यूजन में से बाहर आ रहे हैं, बहुत अच्छा आपसे कनेक्ट करने का उनका दिल कर रहा है। और आप देखें कि चैरियट को क्लैरिफाई हमने जब किया तो सेवन ऑफ सोर्ड्स आया है। इसका ये मतलब भी हो सकता है कि मे बी वो कुछ प्लान कर रहे हैं, कुछ बहुत स्वीट, कोई सरप्राइज़, छोटा सा सरप्राइज़। जब मैं सरप्राइज़ कहती हूँ इसका ये मतलब नहीं होता कि कुछ बहुत बड़ा होने लगा है, वो भी हो सकता है, इसमें भी कोई शक नहीं, बट कोई छोटा सा सरप्राइज़ भी हो सकता है कि वो आपको दें। अब इसमें एग्जाम्पल मैं क्या दूँ, ट्रैवल कर सकते हैं, आपके घर के बाहर आ सकते हैं, आपको कह सकते हैं कि लेट्स मीट, चलो मिलते हैं। अचानक से, अचानक से जब वो आपको कॉल करेंगे, बहुत अच्छा उनका मूड होगा। एक तो मुझे ये लग रहा है आप हैरान हो जाएंगे कि ये तो पिछले काफ़ी दिनों से इनका मूड ऑफ था, ये तो डिटैच थे, ये तो मुझे टाइम नहीं दे रहे थे, एकदम से इनका कितना अच्छा मूड हो गया है मेरे साथ। तो ये इंसान बहुत अच्छे मूड में होंगे, अचानक से अनएक्सपेक्टेडली हो सकता है आपको कॉल करेंगे और कहेंगे चलो चलें, अभी चलें, चलो दो घंटे में हम कहीं से आइसक्रीम खा कर आते हैं, कुछ इस तरह का। ये मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, लिटरली कुछ लोगों के साथ ये हो सकता है, बट मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कि अचानक से आपके पर्सन आपसे ऐसे करेंगे, ऐसे कहेंगे <clears throat> कि चलो कहीं चलते हैं, आइसक्रीम खा कर आते हैं, कहीं घूम कर आते हैं।
तो मुझे इस प्रेजेंट टाइम में आपके पर्सन I really feel के अपने शेल में से निकलते हुए नज़र आ रहे हैं, अगर वो अपने एक शेल में थे काफ़ी दिनों से। एंड विद द एम्प्रेस और फिर यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स और पेज ऑफ वॉन्ड्स हम देख रहे हैं। मुझे इससे ये भी महसूस हो रहा है कि आप दोनों में से कि एज गैप हो सकता है आप लोगों का पाँच छः साल दस साल का। ये बहुत कम लोगों के लिए मैसेज है, बट मुझे मेजॉरिटी लोगों के लिए, कलेक्टिव के लिए ये महसूस हो रहा है कि आप लोगों के मेंटल लेवल में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। मुझे आप में ज़्यादा मैच्योरिटी नज़र आ रही है, आप ज़्यादा इवॉल्व्ड हैं अपने पर्सन की निस्बत, क्योंकि ये एम्प्रेस की एनर्जी आपकी है, चाहे आप मेल हो या फीमेल। आई फील ये पेज की एनर्जी है ना, और ये नाइट की एनर्जी, यहाँ पर किंग नज़र नहीं आ रहा है और इस तरह की एनर्जी। सो सिर्फ एम्प्रेस की एनर्जी है, आप मेल हो या फीमेल हो, ये आपकी एनर्जी है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा एक यहाँ पर डिस्कनेक्ट कभी कभार इस हवाले से आ जाता है, और फिर ये थोड़ा सा इमेच्योर बिहेवियर होता है आपके पर्सन का समटाइम्स, कि वो अचानक से अपने शेल में चले जाते हैं, डिस्कनेक्ट करते हैं आपके साथ, डिटैच हो जाते हैं, आपको समझ नहीं आता कि ये एक इमेच्योर इंसान की तरह गायब हो गए हैं। मच्योर इंसान की तरह बता भी सकते थे कि आजकल मेरा बात करने का किसी से मूड नहीं है, I am dealing with something, या कुछ चीज़ों से मैं डील इस वक्त कर रही हूँ या कर रहा हूँ, तो मैं मैसेज नहीं करूँगा, या मुझे कुछ स्पेस चाहिए। मैच्योर लेवल पर इंसान इस तरह बात कर सकता है, राइट? लेकिन आपके पर्सन नहीं करते हैं, जहाँ पर एक डिस्कनेक्ट आता है मैच्योरिटी के हवाले से। तो ये थोड़ी सी एक प्रॉब्लम मुझे नज़र आ रही है कि थोड़े से मूडी भी हैं आपके पर्सन। तो मुझे ये लग रहा है कि ये इंसान अब अपने उस शेल में से निकल रहे हैं। आपको कभी कभार गुस्सा भी आता होगा कि जब इनका अपना मूड अच्छा होता है तो ये आ जाते हैं, और जब इनका अपना मूड सही नहीं है तो दिस इज़ नॉट लव. आप कहते होंगे कि ये क्या बचपना है कि जब अपना दिल किया अच्छे मूड से आ गए, जब ना किया तो गोस्ट करने लग गए, ये इस तरह तो you know ये तो प्यार नहीं है। इस तरह आप सोचते होंगे कभी कभी। और कभी जब प्यार देते होंगे तो आपको शावर करने लग जाते होंगे, like this ten of cups, इतना ज़्यादा प्यार देने लग जाते होंगे, कभी कभी ऐसे करते होंगे। तो फ़िलहाल तो मुझे ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान बहुत अच्छी एनर्जी में आ रहे हैं और अचानक से आपको सरप्राइज़ देंगे। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा मुझे आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में। I will see you in the next video. Till then, love you lots, bye bye.